Hello everyone, I hope you all are good. रात के बारह बज रहे हैं। ये वीडियो मैं इसलिए रिकॉर्ड कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका जो है स्टडी चलते चलते थोड़ा सा डिसकंटिन्यू हो जाता है, यानी थोड़ी सी कंटिन्यूटी जो है ब्रेक हो जाती है। सेम मेरे साथ भी ऐसा ही होता है। और होता क्या ऐसा हो रहा है, काफ़ी टाइम से मेरी स्टडी भी जो है थोड़ा सा ब्रेक लग गया था, तो उसी चीज़ को कंटिन्यू करने के लिए मैं जो है रात को ही बैठ गई थी। सोचा कि रात का टाइम बेस्ट होता है स्टडी करने के लिए। बहुत सारे लोग देखिए, अलग-अलग लोगों का अलग-अलग टाइम होता है स्टडी करने का। मुझे रात में स्टडी करना ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि थोड़ी शांति होती है, आराम से जो है बिल्कुल आराम से, कोई डिस्टर्बेंस नहीं, आप आराम से स्टडी करिए। हाँ, नींद एक फैक्टर ज़रूर होता है, बट नींद के लिए बहुत लोगों जो है दिन में सो लेते हैं तो रात में नींद नहीं आती। और वैसे भी आजकल तो लोग हैं जो है वो रात में ज़्यादा जगते हैं इन कंपैरिजन टू दिन में। तो सेम ईयर यहाँ पे भी मैं रात में स्टडी करना शुरू कर रही हूँ। तो बारह बजे मैं बैठ गई थी पढ़ने। मैंने सोचा कि कम से कम बारह से दो यानी दो घंटे तो पढ़ ही लिया जाए, ताकि रात का टाइम जो है थोड़ा सा यूटिलाइज़ हो जाए। क्योंकि कुछ फैक्टर्स थे जिनकी वजह से मैं थोड़ा सा नहीं पढ़ पा रही थी, और या फिर आप ऐसा कह सकते हैं कि फ़िलहाल फ़िलहाल में कोई एग्ज़ाम नहीं है, इसलिए वो एक जो मोटिवेशन फैक्टर होता है कि एग्ज़ाम के लिए पढ़ा जाए, वैसा कुछ नहीं था मेरे साथ। और मुझे लगता है बहुत लोगों के साथ इस टाइम ऐसा ही हो रहा होगा, और अगर ऐसा है तो आप लोग कमेंट्स कर सकते हैं कि किन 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 के साथ ऐसा हो रहा है। क्योंकि इस टाइम प्रेजेंट टाइम में वैसे कोई बड़े एग्ज़ाम्स दिखाई नहीं दे रहे हैं, और क्योंकि वैसे भी अब तो चुनाव आने वाला है, जो कुछ भी होगा अब चुनाव के बाद ही हो सकता है, और फ़िलहाल में तो कुछ कोई एग्ज़ाम नहीं है। और देखते हैं जो है चुनाव के बाद क्या होता है। तो ये टाइम है कि अब जो है कम से कम अब से शुरू कर देना चाहिए। तो मुझे भी ऐसा लगा कि मेरा भी टाइम काफ़ी ज़्यादा वेस्ट हो रहा है इन चक्करों में, मुझे भी अब शुरू करना चाहिए, इसलिए मैं बैठ गई थी बारह बजे। और मैंने, आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं क्या पढ़ रही हूँ इस टाइम, तो मैं जो है यूपी में जितने भी रामसर साइट्स हैं उनके टोटल ट्रिक्स बना रही थी कि देखिए इंडिया में टोटल फोर्टी नाइन रामसर साइट्स हैं, जिनमें सबसे ज़्यादा यूपी में है। तो उसी के बारे में मैं थोड़ा ट्रिक बना रही थी, और एक्चुअली थोड़ा सोचने में, थोड़ा सा ट्रिक बनाने में ज़्यादा वक्त लग जाता है। तो मैंने सोचा कि रात का टाइम है, थोड़ा सा दिमाग शांत है, बिल्कुल आसपास का माहौल शांत है, तो क्यों ना रात में ही जो है उससे रिलेटेड ट्रिक बना ली जाए। अक्सर होता क्या है, ऐसी चीज़ें जो हैं ट्रिक से याद रह पाती हैं, क्योंकि अब टोटल जितने भी रामसर साइट्स हैं वो आप फोर्टी नाइन याद नहीं कर सकते, तो बेटर होगा कि उन्हें क्यों ना ट्रिक से याद कर लिया जाए। तो कल जो है रामसर साइट्स की जो है वो ट्रिक मैं अपलोड कर दूँगी।
और उसी चीज़ से रिलेटेड मैं थोड़ा सा वर्क कर रही थी। और उसके बाद मैंने सोचा कि जो वो बन गया था कुछ स्टेट्स का, मैंने उत्तर प्रदेश का बनाया और केरला का बनाया, हिमाचल प्रदेश का बनाया एंड पंजाब का बनाया, क्योंकि इन जैसे पंजाब हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, इनमें सबसे ज़्यादा रामसर साइट्स हैं, तो सोचा कि उससे रिलेटेड बना लिया जाए। और उसके बाद मैं पढ़ने लगी थी वर्ल्ड हिस्ट्री। वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ते पढ़ते मुझे लगभग डेढ़ बज गए थे। और फिर उसके बाद मैं जो है वर्ल्ड हिस्ट्री में मैं क्या पढ़ रही थी अगर वो पूछा जाए तो इज़राइल और पैलेस्टीन का जो कॉन्फ्लिक्ट है जो वर्षों से चला आ रहा है, उसी की मैं हिस्ट्री थोड़ा पढ़ रही थी। और उसके बाद मैंने सोचा कि थोड़ा वोकैब लिख लिया जाए। और फिर एंड में जो है मैंने सोचा कि करंट अफेयर रिवाइज़ किए हुए काफ़ी टाइम हो गया है, नहीं याद रहता, कभी-कभी भूल जाता है, तो रिवीजन से बेस्ट क्या हो सकता है, और जितना से जितना टाइम हम रिवीजन को देंगे वही बेस्ट रहेगा। तो वही मैं यहाँ पे जनवरी के करंट अफेयर रिवाइज़ कर रही हूँ। फरवरी के करंट अफेयर्स मेरे काफ़ी छूटे हैं और मैं यही सोच रही हूँ कम से कम जो फरवरी का महीना बचा है कम से कम वो मेरा वेस्ट ना हो बाकी बचे हुए, और ना ही मार्च के। तो मेरा शेड्यूल तो थोड़ा सा ऑन हो गया है, थोड़ा लाइन पे आ चुका है, ट्रैक पे आ चुका है। तो जिनका भी ब्रेक हो रहा है, स्टडी डिसकंटिन्यूटी हो रही है, वो भी लोग जो है कंटिन्यू हो जाइए अपनी स्टडी के लिए और आगे, क्योंकि एग्ज़ाम कभी भी हो सकते हैं। सो that's it. और ऐसी ही वीडियोस अगर आपको पसंद आ रही हैं तो मैं आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं ज़रूर अपलोड करूँगी।